दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं राजिस्तान की बहुती फेमस सांगरी मेथी की कड़ी इसको बनाना जितना आसान है उतनी ही स्वादिश्ट बनती है और बहुती कम इंग्रिडियंट्स में ये बन करके त्यार हो जाती है तो आएए देखते हैं इस कड़ी को बनाने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की जरुत पड़ेगी तो सबसे पहले हम सूखे मसाले देख लेते हैं दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, कड़ी के अंदर हम हल्दी पाउडर थोड़ा सा ज्यादा डालते हैं आदा टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वाद की अनुसार नमक इसके अलावा हमने लिया है सांगरी जो राजस्थान में बहुत ही फेमस होती है ये सांगरी को मैंने गरम पानी में आदे घंटे तक बिगो के रख दिया है इसी तरह से मैंने डे टेबल स्पून मेथी दाना लिया है इनको भी मैंने आदे घंटे तक गरम पानी में विगो के रख दिया है ताकि मेथी और सांगरी आसानी से पक जाए और साथी में मैंने लिया है कुटा हुआ लेसुन आप लेसुन की क्वांटिटी है वो थोड़ा ज्यादा ले यह आपकी जो कड़ी का स्वाद है वो और ज्यादा बढ़ा देगा और जितना हो सके आप फ्रेश लेसुन का ही इस्तेमाल करें इसके अलावा मैंने तीन मीडियम साइज के कटे हुए प्याज और तीन हरी मिर्ची लिए अब हरी मिर्च और लाल मिर्च को अपने स्वाद के अनुसार कम या ज्यादा कर सकते हैं तो यह तो थे हमारे सारे इंग्रिडियन्स इसके अलावा यह मैंने एक लिटर चाच ली है और इसके अंदर दो टेबल स्पून ऊपर तक भरे हुए बेसन मिलाया है इस बेसन को अपने हाथ की सहाइता से अच्छे से मिक्स कर लें ताकि इसके अंदर किसी बी तरह की कोई गूठली ना रहे कड़ी बनाते हैं कड़ी के लिए मसाली अपने तयार हो गए हैं सर्षे पहले हम इसके अंदर सर्सों का तेल डाले हैं दो टेबल स्पून मैंने इसमें सर्सों का तेल डाला है और इसको हम गरम करेंगे अब इसके अंदर राई एड़ करेंगे जीरा भी एड़ कर देंगे तो गाई आज सुमित्रा बना रही है राजस्तान की फेमस कड़ी जो सांगरी और मेती से बनती है तो देखते हैं ये बहुत ही टेस्टी कड़ी है वो सुमित्रा कैसे बना रही है हमारा राई और जीरा जो है वो पक गया है और अब हम इसके अंदर डालेंगे ये प्याज और हरी मिर्च प्याज को हमें ब्राउन होने तक पकाना है दोस्तों इन सूखे मसालों के अंदर मैंने पानी डाल लिया है ताकि ये जले नहीं प्याज हमारे भुन करके त्यार हो गए है और अब हम इसके अंदर ये मसाले मिक्स कर देंगे दोस्तों हमारे ये मसाले जो हैं वो आदे पक चुके हैं और इसी टाइम पर हमें डालना है ये कूटा हुआ लसुन मेथी और ये सांगरी इन सारी चीज़ूं को हमें पांच मिनट तक और पकाना है दोस्तों हमारे मसाले हैं वो बिल्कुल भुन करके त्यार हो गए हैं और इसी टाइम पर हमें ये बेसन का जो घोल है इसको मिक्स करना है ये बेसन का घोल डालते समय ध्यान रखना है कि हमें कर्ची को कंटिनियोसली गुमाना है नई तो ये चार्च जो है वो फट जाएगी जब तक इस मसाले के अंदर उबाल नहीं आ जाता है हमें कंटिनियोसली इस कर्ची को गुमाते रहना है 10-15 मिनट तक हमें इस कर्ची को इसी तरह से गुमाते रहना है और इस कर्ची को पकाना है हमें अल्मोस्ट 10 मिनट हो गए है और ये कर्ची जो है वो गाड़ी होने लग गई है एक बार उबाल आने के बाद में आप slow flame पे इस कड़ी को इसी तरह से पकने दे और बीच बीच में कर्ची को हिलाते रहें दोस्तो 20 मिनिट हो गए हैं और ये हमारी कड़ी बन करके त्यार हैं अब हम इसके अंदर हरा धनिया डाल देंगे और ग्यास को बन कर देंगे तो दोस्तो आशा करती हूँ कि आपको ये डिश पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें once again thank you so much for watching this video and take care